से जुड़े मुद्दे से हो सकती है। क्या ये गलत बयान नहीं है अपने आप के अंदर जिसमें आप महादेव, क्योंकि ये वो दौर, क्योंकि क्यों मनाई जाती है कांवड़ यात्रा, कांवड़ यात्रा क्यों होती है, इसका संदर्भ जब तक कोई नहीं समझेगा तब तक जान नहीं पाएगा कि कांवड़ यात्रा कितनी महत्वपूर्ण है हिंदू पद्धति के लिए। क्योंकि मा, मान, माना जाता है कि जब युद्ध हो रहा था तो महादेव ने विष धारण कर लिया था, वो विष उनके गले में अटक गया था और उसी विष को शांत करने के लिए कांवड़ यात्रा होती है। कांवड़ के जरिए जल आया था और जल भगवान शंकर को चढ़ाया जाता है। इसीलिए कांवड़ यात्रा का बहुत महत्व है हिंदू रीति रिवाज के अंदर। मेरे साथ बात करने के लिए गौरव भाटिया जुड़ रहे हैं, प्रवक्ता है भारतीय जनता पार्टी के, वारिस पठान है प्रवक्ता AIMIM के, सुमैया राणा नेता समाजवादी पार्टी की प्रवक्ता भी हैं। मेरे साथ अतीकुर रहमान है, जाने माने मुस्लिम चिंतक। मेरे साथ आज की चर्चा में प्रोफेसर संगीत रागी भी जुड़ेंगे, उनका भी अभिनंदन है जो कि राजनीतिक विश्लेषक है। लेकिन मैं आपसे जानना चाह रहा हूं वारिस पठान साहब, आपको एक तरफ मालिश दिख रही है, दूसरी तरफ तुड़ाई दिख रही है। तुड़ाई तो उनकी हो रही है जो दंगाई है, तुड़ाई तो उनकी हो रही है जो बवाल करते हैं, तुड़ाई तो उनकी हो रही है, बुलडोजर तो उनके यहां चल रहे हैं जो दंगों में होते हैं। लेकिन आप उनकी तुलना महादेव के भक्तों के साथ कर रहे हैं जो कावड़ या, शांति से कावड़ यात्रा लेकर जाते हैं, जल लेके जाते हैं महादेव के लिए। क्या गलत नहीं है ये? आस्था पर चोट नहीं है ये?
देखिए अमीश भाई, हम देखिए अमीश भाई अमीश भाई हमने क्या बात करी, संविधान की बात करी।
जी
संविधान में है इक्वालिटी, और हमने ये कहा कि मोदी जी कहते हैं सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, तो कैसा होगा? ये तो जुमला बन गया। एक तरफ आप जब हमारे कांवड़िए भाई यात्रा निकाल रहे हैं तो आप उनके ऊपर हेलीकॉप्टर में से फूल बरसा रहे हो, अब वो तो टैक्स पेयर के मनी से बरसा रहे हो, आप बरसाइए, हमको आपत्ति नहीं है। कांवड़ियों को पैर को मसाज किया जा रहा है, पुलिस ऑफिसर यूनिफॉर्म में है, मसाज करिए, डीप टिश्यू मसाज दीजिए, हमको कोई आपत्ति नहीं है। मगर वहीं पर आप शक की बुनियाद के ऊपर छह सात मुसलमान के बच्चों को उठाकर ले जाते हो सहारनपुर के अंदर, लॉकअप में रखते हो, डंडे से उनकी तुड़ाई करते हो, हाथ तोड़ते हो, पैर तोड़ते हो, तो क्या ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं है?
एक सेकेंड जी जी
वहीं पर अगर कोई इंसान आपने पूरा रास्ता ब्लॉक किया, रास्ते पे लोहार की दुकान आपने बंद की, मटन की शॉप बंद की, खैर उसका भरपाई कौन करेगा, उस पर भी हमको ये कुछ नहीं है।
जी,
हमको आपत्ति इस बात पर है कि अगर रास्ते पे कोई नमाज पढ़ ले दो या तीन मिनट की अमीश भाई, जिससे कोई वायलेंस का कॉल नहीं दिया जा रहा है, किसी को दिक्कत नहीं हो रही है, किसी को तकलीफ नहीं दी जा रही है, परेशानी नहीं दी जा रही है, उसके खिलाफ आप नॉन बेलेबल सेक्शन लगा के उसको जेल में डाल देते हो।
देखिए दो, मैं मैं एक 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 पॉइंट, मैं एक पॉइंट पर आता हूं।
और वहीं पर मुसलमानों की बात आए तो उनके घर को बिना नोटिस दिए बुलडोजर से तोड़ देते हो, तो क्या ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं है?
सर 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 मेरा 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 निवे, मेरा मेरा निवेदन स्वीकार करिए।
ये बात की हमने क्या गलत किया, चलिए बताइए मुझे।
हाँ, मैं एक सवाल आपसे पूछ रहा हूं, तीस सेकंड में इसका जवाब दीजिएगा, फिर मैं गौरव भाटिया के पास जाता हूं। आपने एक समानता ड्रॉ करने की कोशिश की कि देखिए एक तरफ तो फूल बरसाए जा रहे हैं टैक्स पेयर के पैसे से। आपको लग रहा है फूलों पे बहुत खर्चा हो रहा है टैक्स पेयर के पैसों का, और दूसरी तरफ तुड़ाई हो रही है। मैं आपसे ये जानना चाहता हूं, तुड़ाई किसकी हो रही है जो गलत गतिविधियों में लिप्त है? और नहीं, और और क्या आपको लगता है उनकी तुड़ाई नहीं होनी चाहिए?
तोड़ाई हो रही नहीं नहीं नहीं
क्या जेल में उनकी फूलों से स्वागत होना चाहिए, उनकी मालिश करी जानी चाहिए? वो दौर चले गए जी जब जेल में बिठाकर बिरयानी खिलाई जाती थी।
नहीं, सुनिए सुन सुनिए सुनिए, हाँ बिरयानी खाने तो मोदी जी गए थे पाकिस्तान बिना बुलाए। अब तुड़ाई किसकी हुई पता है अमीश भाई? वो तो सात आठ लड़कों को पुलिस ने ले गया था ना सहारनपुर के लॉकअप में, जिनको तुड़ाई किया, जिनकी मसाज नहीं की गई, वो मुसलमान बच्चे थे, बेकसूर निकले, उनको छोड़ दिया गया। तुड़ाई बुलडोजर उनके घर पे चलता है जिनका अवैध निर्माण भी नहीं होता, घर होता है बीवी के नाम पे, आदमी को दिया जाता है नोटिस और घर को उजाड़ दिया जाता है बुलडोजर से। मगर टिन्नी जो चार हमारे पीसफुल प्रोटेस्ट करते हुए किसानों को थार गाड़ी से कुचल देता है, मर्डर कर देता है, उसके घर पे बुलडोजर नहीं चलता।
उनका बेटा जेल में है, जिसने वो करा वो जेल में है। नहीं नहीं, आपको आप आप कह रहे हैं, आप आप ठीक है, जो वो जेल में है।
ये क्या डिस्क्रिमिनेशन नहीं है?
ओके, गौरव गौरव भाटिया गौरव भाटिया गौरव भाटिया ओवैसी साहब बहुत गुस्से में है और उससे ज्यादा गुस्से में और उससे ज्यादा गुस्से में वारिस पठान है।
अरे जेल में है पर बुलडोजर थोड़ी चला उसके घर पे।
वो कहते हैं कि आप हमारे लोगों की यानी मुसलमानों की तुड़ाई कर रहे हैं और दूसरी तरफ आप मालिश कर रहे हैं। एक तरफ फूल बरसा रहे हैं, दूसरी तरफ बुलडोजर चला रहे हैं, राजधर्म नहीं निभा रहे।
अमित जी, कभी कभी भारत के नागरिक ये सोचते हैं कि ओवैसी जी क्या खुद में जहर उगलने की एक फैक्ट्री है? इतना जहर लाते कहां से हैं? इतनी नफरत हिंदुओं से क्यों? अगर कांवड़ियों पे जो शिव भक्त हैं फूलों की वर्षा हो गई तो उस गुलाब के फूल के कांटे ओवैसी के दिल में क्यों लगे? सवाल तो ये है। और मैं आपको वजह बताता हूं। ये लोग वो लोग हैं जो केवल और केवल एक वर्ग का, मुसलमानों का ध्यान रखेंगे, लेकिन अगर हिंदुओं की बात हो जाए तो इनको दर्द होता है। उदाहरण के तौर पे मैं आपको बताऊं, और देखिए मैं प्रमाण के साथ हूं, ये संसद के पटल पर मंत्री ने जवाब दिया 25 अप्रैल 2012। याद करिए अमित जी, एक दौर भारत में था हज सब्सिडी दी जाती थी। हज पे जाना सब्सिडी के तहत हराम है इस्लाम में, लेकिन जाते थे। तो कितना खर्चा होता था? 2009 में 690 करोड़, 2010 में 600 करोड़ और 2011 में 605 करोड़। मतलब अगर जोड़ दें तो करीब करीब 1900 करोड़ तो यही है। ओवैसी जी भी उस सरकार का समर्थन करते थे। कभी उहू कही, कभी आह आई, कभी इन्होंने कहा
नहीं, अब अभी वो जानकारी मांग रहे हैं फूलों का खर्चा कहां से आ रहा है, टैक्स पेयर का पैसा। देखिए congress और ओवैसी दोनों सवाल पूछ रहे हैं, ये फूलों का खर्चा, पायलट का खर्चा, हेलीकॉप्टर का खर्चा कहां से आ रहा है?
हाँ हाँ देखिए अमीश जी, ये वहीं से आ रहा है। जब मुहर्रम में हम देखते हैं कि प्रोसेशंस निकलते हैं, जब ताजिए निकलते हैं, ये वहीं से आ रहा है। जैसे वहां पे बंदोबस्त किया जाता है ना, हज यात्री आज भी जब जाते हैं तो एयरपोर्ट पे दवाई, वहां पानी, वहां पे सारा जो व्यवस्था होती है वो सरकार करती है। ये वहीं से आ रहा है। और इस देश में कहीं नहीं लिखा है कि मुसलमानों के लिए कर सकते हो लेकिन हिंदुओं के लिए, सिखों के लिए नहीं कर सकते हो। और दुख की बात क्या है, ये वो जहरीले ओवैसी हैं। मेरे हाथ में देखिए एक और खबर है, लिखा है इसमें याकूब मेमन को फांसी की सजा इसलिए हो रही है कि वो मुसलमान है। मतलब एक आतंकी अगर मुसलमान है तो ओवैसी जी का भाई है, लेकिन अगर एक शिव भक्त अपने आराध्य की पूजा करता है, कांवड़िया यात्रा पे जाता है, तो उसके लिए फूलों की वर्षा ना हो। क्या एक पत्थरबाज और आतंकी की तुलना एक श्रद्धालु से हो सकती है जो पवित्र मन से अपने आराध्य की पूजा कर रहा है?
ठीक है, जवाब वारिस, जवाब। Okay, let Waris reply. Waris Pathan ji
देखिए अभी अमीश भाई, अमीश भाई अभी भाजपा के प्रवक्ता गौरव भाटिया ने कहा कि यहाँ का खर्चा वहां से आता है जहाँ मुहर्रम के प्रोसेशन से खर्चा आता है। अमीश भाई इतने सालों से मुहर्रम का प्रोसेशन निकल रहा है, पूरे हिंदुस्तान में निकलता है। मुझे बताइए कहीं पर भी हेलीकॉप्टर से किसी एसडीएम ने या पुलिस ने या सरकारों ने ऊपर चौपर से फूल बरसाए क्या? मुझे इस बात का जवाब दो। अब बरसाए तो जगह का नाम मुझे बता दो, एड्रेस बता दो, डेट बता दो। चलिए बताइए कब बरसाए फूल मुहर्रम के प्रोसेशन के ऊपर हेलीकॉप्टर से सरकारी खर्चे से? बताइए मुझे इस बात का जवाब दीजिए, नहीं तो अपने अल्फाज को वापस लीजिए।
मैं, मैं कुछ कहूं वारिस भाई, आप सुन पा रहे हो ना? वारिस भाई आप मुझे सुन पा रहे हो? वारिस भाई मुझे सुन पा रहे हो? वारिस भाई आप मुझे सुन पा रहे हो?
सुन रहे सुन रहे हैं।
अरे अच्छी रीति से सुन पा रहा हूं, आप भी मुझे सुन पा रहे हो, मेरी बात का सरल जवाब देना, घुमाए फिराए बिना, स्ट्रेट टॉक, स्ट्रेट टॉक।
मैं आपके प्रश्न का उत्तर जरूर दूंगा। अच्छा, गुड गुड गुड, मैं दूंगा, मैं दूंगा, मैं देता हूं। सुनिए सुनिए, बस ये बताइए कि हज सब्सिडी जो आप सरकार में थे देते थे वो गलत है, ये News18 पे कह दीजिए अभी। बोलिए
सुनिए, हम वो आपने तो मेरी बात का जवाब नहीं दिया, इसका मतलब आप झूठे करार दिए गए कि मुहर्रम के ऊपर कभी भी और चौपर से फूल नहीं गिरे।
बोलिए, फिर मैं उत्तर दे दूंगा। नहीं, मैं दूंगा, इसके बाद दूंगा, क्योंकि अक्सर आप प्रश्नों से बच जाते हैं।
हर सब्सिडी की बात कर रहा हूं, सुनिए। अरे माय लर्नेड फ्रेंड, अभी आप पे आ रहा हूं।
हाँ बताइए।
हज सब्सिडी का हम पहले वो शख्स थे जिन्होंने कहा था कि हमको नहीं चाहिए ये हज सब्सिडी, इतना पैसा मुसलमान बेटियों को डिमांड ड्रिवन स्कॉलरशिप के अंदर दीजिए, हमको उसमें फायदा है।
अच्छा, तो आप सरकार में थे या नहीं थे इन वर्षों में?
हज सब्सिडी का फायदा सिर्फ एयर इंडिया को हो रहा था, हमने कहा था नहीं चाहिए, कैंसिल करिए हज सब्सिडी को।
वारिस भाई, आपके 2009, 10, 11, 12 हर सब्सिडी चलती रही, आप तो सरकार में
आप उठा के देख लीजिए, आप
अरे एयर इंडिया भी
थे या नहीं थे?
असद ओवैसी साहब के बयानात को देख
देश की है,
मैं पूछ रहा हूं।
लीजिए।
अच्छा, एक बात और पूछ लूं वारिस भैया, वारिस भाई एक बात और पूछ लूं।
हमने कहा हमको हज सब्सिडी नहीं चाहिए, हमको वो पैसों से कम से कम मुसलमान लड़कियों को डिमांड ड्रिवन स्कॉलरशिप दीजिए।
लेकिन अभी आप, अभी आप फायर इसलिए हैं क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि अभी आप फायर इसलिए हैं क्योंकि
ये हमारी बात थी, हमने हमेशा से इसका खंडन किया था।
नहीं अमीर जी,
कांवड़ियों पे फ्लावर हो रहा है।
सुनिए अमीश भाई, वारिस पठान फ्लावर नहीं फायर है, फायर।
जी बिल्कुल फायर ही है आप, मैं तो फायर ही बोल रहा हूं, लेकिन फ्लावर से
झुकेंगे नहीं, डरेंगे नहीं, संविधान के दायरे में रहकर अपनी
तभी तो
फायर हो रहा है ना।
बात करेंगे।
AIMIM जल जाएगी।
जी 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 ओके, आप फ्लावर नहीं फायर है, मैं तो कह ही रहा हूं फायर है।
नहीं, एक मिनट अमीश जी, अमीश जी एक मिनट, मैं उत्तर दूंगा,
आग आग दो तरह की होती है, एक चूल्हे में जलने वाली, दूसरी लगाने वाली। अब कौन सी है वो निर्धारित करिए। ओके, आ, अब मैं बाकी अपने मेहमानों का रुख करता हूं, लगातार जो वेट कर रहे हैं। सर जी जी, आ, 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 गौरव भाटिया।
मैं उत्तर दूं।